गुलाबी सिटी की शुरुआत करते हैं। अभिनेता Varun Dhawan और अभिनेत्री Anushka sharma film Sui Dhaga को प्रमोट करने जयपुर आए। film promotion के दौरान फिल्म का गाना चाव लागा को उन्होंने लॉन्च किया। सुई धागे से डेकोरेटेड गाड़ी भी प्रमोशन के लिए इस्तेमाल की गई। फिल्म अगले महीने रिलीज होगी और मेक इन इंडिया का मैसेज देती नजर आएगी। इस दौरान सुई में धागा पिरोने का कंपटीशन भी हुआ।
आज हमारे साथ है ममता एंड मौजी, यानी Anushka sharma एंड Varun Dhawan, जो आए हुए हैं अपनी आने वाली फिल्म सुई धागा को प्रमोट करने के लिए जयपुर। आइए बात करते हैं उन दोनों से। Anushka, first of all welcome to Jaipur. आज कैसा लगा जयपुर आके?
बहुत बढ़िया, आ, सब बढ़िया है।
सब बढ़िया है।
<laughs> सब बढ़िया है यहाँ। काफ़ी लोगों से मिले हैं, अ, एक कॉलेज विजिट किया है हमने, तो वहाँ पे स्टूडेंट से मिले हैं, वो काफ़ी एक्साइटेड थे। अ, हमें देख के देख के ऑब्वियसली हमको खुशी होती है एज एक्टर्स। एंड हमने गाना लॉन्च किया अपना, अ, पहला हमारा सॉन्ग फिल्म का हमने जयपुर में लॉन्च किया है। So obviously it's a very special thing for us कि you know as a क्या करते हो ज़रा कि हमने, कि हमने जयपुर अ, में आके गाने को लॉन्च किया और आप सब लोगों से मिल रहे हैं।
That's great. अच्छा, मुझे बताइए कि शूटिंग के टाइम में ऐसा क्या लगा आपको कि आपको ऐसा लगा कि अच्छा हुआ मैंने ये डिसीजन लिया कि I did this film, ऐसा कुछ, ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ?
um, काफ़ी बार हुआ है एक्चुअली ये। um, कभी-कभी जब, uh, आप जो आप फिल्म में देखेंगे, एक्चुअली जो ट्रेलर में भी दिख रहा है कि एक जो, जो भी हो रहा है फिल्म में, जो भी कैरेक्टर्स के बीच में हो रहा है, जो फिल्म में हो रही है बड़ी चीज़ या just like even the romance, बहुत रियल, बहुत ही ज़्यादा रियल और ऑर्गेनिक, uh, है।
अच्छा, मुझे बताइए आपकी लुक्स के बारे में काफ़ी बोला गया है इस फिल्म को लेके, de glam, de glam, what do you have to say about that?
यार मुझे बहुत ही स्टूपिड लगता है जब लोग डी ग्लैम डी ग्लैम ऐसे करते रहते हैं, because, uh, makeup नहीं पहनना सबसे आसान चीज़ होती है, you know, at least for me तो सबसे मस्त मुझे वही लगा था, क्योंकि 20 मिनट में मैं तैयार हो जाती थी, 20 मिनट्स इन एंड आउट, मैं रेडी नीचे सेट पे। तो वो तो मज़े की बात है एक्चुअली, जब कम समय लगता है तैयार होने में, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
अच्छा वरुण, हम आपसे बात करते हैं।
हाँ जी।
अ, मुझे बताइए कि अनुष्का के साथ आपने जब काम किया है पहली बार, what was the feel?
बहुत अच्छा लगा काम करके इनके साथ and she is a very good actress, so I think the give and take बहुत ईजी हो जाता है and that's what you need in a film like this. जब आप uh, पति पत्नी का के किरदार निभा रहे हैं, स्पेशली you need that वो जोड़ी बनाने के लिए वो डेफिनेटली uh, चाहिए होता है। I think अनुष्का में वो एक पागलपन है जो मुझ में भी है and I think we kind of connect on that.
हम चाहेंगे कि ये फिल्म अगले महीने जब रिलीज होने जा रही है, बहुत अच्छी चले ये फिल्म और दिलों में घाव करे, जैसे कि
और आपके दिलों में घाव कर जाए।
अच्छा वाला।
वरुण ने कहा है, जैसे कि अनुष्का ने कहा है, अच्छा वाला घाव करे। आप भी जाके देखिएगा इस फिल्म को और शायद सब बढ़िया ही होगा। कैमरा पर्सन जितेश शर्मा के साथ मैं कविता चौहान, first India news, जयपुर।
और बाय Sui Dhaga बाय कर रहे हैं, अब बोलो ना, सुई धागा भी बाय कर रहे हैं।
सुई धागा कर रहे हैं बाय।
वहीं आज गुलाबी नगरी में फिल्म अभिनेता Varun Dhawan और अभिनेत्री Anushka sharma पहुंचे, जहां उन्होंने वीजीयू और वीआईटी कैंपस में फिल्म सुई धागा का सॉन्ग लॉन्च किया और स्टूडेंट्स के साथ फिल्मी गाने पर थिरकते भी नजर आए। यहां पहुंचने पर वीजीयू और वीआईटी के सीईओ प्रवीण चौधरी ने दोनों फिल्मी कलाकारों का स्वागत किया।
गाइस आप सब आ रहे हैं ऑल ओवर the world की लाइन से अच्छा ठीक है, गाना चलाने के पहले हमारा ट्रेलर में एक गाना है, एक डायलॉग है डोगी के बारे में, आप लोगों को पता है? तो वो आप सबके सामने हम लोग पेश कर सकते हैं, छोटा सा डायलॉग है।
उसका होगा मेरी तो बुरा होगा मेरा होगा। भुगत लूँगी।
Sound sound.
कभी शीत लागा, कभी ताप लागा, तेरे साथ था है जो शाप लागा, मनवा बोराया तेरा।